जय माता दी मित्रों, शारदीय नवरात्र माता के तीसरे रूप का विशेष रूप से वर्णन करूंगा। माता के तीसरे रूप की पूजा 1 अक्टूबर को दिन मंगलवार को प्रातः काल से प्रारंभ हो रहा है। maa chandraghanta तृतीय चंद्र घटेती चौ। maa chandraghanta का विशेष रूप से देवी भागवती पुराण में विशेष रूप से महिमा का वर्णन किया गया है। maa chandraghanta की पूजा तीसरे दिवस को की जाती है। तो आइए मित्र, आपको हम बताते हैं maa chandraghanta की कैसे पूजा करें। चंद्रघंटा माँ का स्वरूप कल्याणकारी और साधकों के लिए विशेष रूप से लाभकारी है, शांतिदायक है। हे माता, आपकी 10 भुजाएं हैं, आपके मस्तक पर घंटे के आकार के अर्धचंद्राकार सुशोभित है। इसी कारण से भक्तों आपको चंद्रघंटा के रूप में जानते हैं। maa chandraghanta आपकी कृपा पूरी दुनिया पर हो। आप सिंह पर सवार करती हैं। युद्ध के लिए उद्धत होते समय अपने शत्रुओं के ऊपर मृत्यु की तरह टूट पड़ती हैं और भक्तों को बचाती हैं। भक्तों के ऊपर विशेष रूप से आपकी सौम्य और अनुकंपा विशेष होती है। माता का विशेष रूप से अगर हम मंत्र का बात करते हैं तो ओम चंद्र घटेती नमः, यह माता का विशेष महामंत्र है। या देवी सर्वभूतेषु चंद्र घंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माता को सफ़ेद फूल की माला विशेष रूप से महत्व है। चंपा का फूल, चंपा का तेल का दीपक अगर जलाएं या विशेष रूप से शुद्ध देसी गाय की घी का दीपक अपने घर में जलाएं, माँ दुर्गा सप्तशती का पाठ करें विधि पूर्वक। माता का विशेष आवाहन चंद्र घटेती तृतीयम चंद्र घटेती च। अगर माता चंद्रघंटा को तीसरे दिवस दिन मंगलवार है, 1 अक्टूबर का दिन है, अगर maa chandraghanta को विशेष रूप से आप घर में आवाहन करें, माता की कृपा होगी। माता का रूप बहुत सौम्य है। सुहागिन महिलाएं माता को विशेष रूप से श्रृंगार करें। श्रृंगार में माता को चुनरी चढ़ाएं, माता को फूल की माला चढ़ाएं, माता को इत्र चढ़ाएं। इसके साथ ही साथ माता को विशेष रूप से भोग भी बहुत ज़्यादा प्रिय है। माता को भोग क्या प्रिय है? माता को पंचमेवा का विशेष भोग प्रिय है। पंचमेवा का खीर बनाएं, विशेष रूप से दुर्गा चालीसा का पाठ करें, दुर्गा सप्तशती का विशेष रूप से अर्गला कील कवच का पाठ करें, माता की विशेष कृपा होगी। मित्रों, माता का स्वरूप परम शांतिदायक है। चंद्रघंटा देवी के शरीर का रंग स्वर्ण रूप है। माता का वाहन सिंह है। माता सिंह पर सवार होकर आती हैं। मस्तक में घंटे के अर्ध चंद्राकार विशेष रूप से सुशोभित होता है। ऐसा लगता है मानो चंद्र स्वयं विराजते हों। दसों हाथ में, एक हाथ में खड़ग है माता का, अस्त्र शस्त्र जिसमें माता का वरद मुद्रा विशेष लाभकारी दिखता है। माता के हाथ में खड़ग, ढाल, त्रिशूल, बाण, कमल, यह माता को विशेष रूप से सुशोभित करता है। माता की अनुकंपा, माता के तीसरे दिवस विशेष रूप से अगर आप नवार्ण मंत्र का आप जप करते हैं और विशेष रूप से यह जो मैं महामंत्र दे रहा हूँ, इस मंत्र का अगर आप जप करें, ओम श्रीम श्रेय नमः, माता की विशेष कृपा की प्राप्ति होगी। ओम ह्रीं श्रीं क इल ह्रीं ह सक हल ह्रीं सकल ह्रीं, यह भी महालक्ष्मी का विशेष षोडशी मंत्र है। इस मंत्र का जप भी अगर आप तीसरे दिवस पर करते हैं, या फिर या देवी सर्वभूतेषु maa chandraghanta रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, इस महामंत्र का अगर आप जप करते हैं, maa chandraghanta की विशेष कृपा और विशेष अनुकंपा होती है। रात्रि सूक्त का पाठ का भी विशेष रूप से महत्व है। माता चंद्रघंटा को आप रात्रि सूक्त सुनाएं, विशेष रूप से माता प्रसन्न होती हैं। maa chandraghanta के लिए सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करें, माता प्रसन्न होती है। माता को द्वात्रिशत नाम माला, जिसमें दुर्गा, दुर्गा शमनी, दुर्गा पद्य निवारणी, इस तरह का जो महामंत्र है, इस तरह का महामंत्र maa chandraghanta को आप सुनाएं, माता की विशेष कृपा की प्राप्ति होगी। माता चंद्रघंटा बहुत ही सौम्य रूप में हैं, शीघ्र मोहित होने वाले भक्तों पर हैं, भक्तों के ऊपर विशेष अनुकंपा है। उनके चेहरे की कांति जो है, सौंदर्य जो है, वह अनवरत शांत है। शांत वातावरण में माता की विशेष आप पूजन करें। आपसे बन सके कम से कम अर्गला कील कवच, इसमें आप जरूर पाठ करें। कवच में माँ दुर्गा का विशेष रूप से आप आह्वान करते हैं। अर्गला स्त्रोत में महालक्ष्मी का विशेष आह्वान करते हैं और कीलक स्त्रोत जो है उसमें आप महासरस्वती को आह्वान करते हैं। इन तीन देवियों का विशेष रूप से यह तीसरे दिवस में आप जप करें, पाठ करें, माता आप पर निश्चित तौर पर प्रसन्न होगी। माता चंद्रघंटा विशेष रूप से आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति लाए, यही कामनाओं के साथ ओम चंद्रघंटेति नमः।